हाले मेरी दोस्तों मैं आप सभी दोस्तों का श्वैथा पाक कलाम स्वागत की साथ साथ अभिनादन करती हूँ तथा अपनी नए दोस्तों कैसे बूल सकती हूँ हेलो आप लोग कैसे हो हाँ श्वैथा पाक कलाम बना है पाव भाजी जो बहुत ही सिंपल तरीके से बन के तया आयए खरी अबावJe चुस्क्त और आइजहा फून की विवारान सभी और। और दोसो से तीन सो ग्राम इसको एंदर हमने लौग की की मे Quran कर सकती है कि ईसे वहस्ती के लीड॑ नारी खाल्स फीया है युज पेल रखी टलायाielle है जो भी और आग पास उसकी प्लब और सबस्सक्राइब logically का रहते हैं तीन हमने हरी मिर्चडी जिसको बारी टुकड़े में काट की तयार कर लें, एक हिंच दरक का टुकड़ा हमने घीज की तयार किया, तीक हाप अपने स्वाध करसा कम्या जादा कर सकते हैं, सबस्पहले एक हमने प्रेश रखू कर ले लिया, जिसके अंदर लौकी को डाल दी, आप मेरी इस तरीके से एक बार पावभाजी जरूर बनाएगा, आपको बहुत जादा पसंद आएगी, साथी साथ पूरी तरह से हिल दी है, अब इसके अंदर पने गाज़ट डाल दिया, टमाट़ डाल दिया, साथी साथ बंद गोबे और आलू को डाल देते हैं, आधा ट पापशाओं के स सब्धाइए अब इसको और प्लत व मिर्च अलगा कता है, अन्येर दुटेशंके अलगा, साथ साथ भाड़ से पक के तयार हो गई है एक सीटी आने के बाद गैस की फ्लेम को ने दो मिनिट लो कर दिया था इस तादी की पूरी सब्ची पक के तयार इस अची को पकाते समय अलग से मने किसी पानी को उपयोग नहीं किया तो मैं सकस आता से अच्छी तरह से मैश करके तयार कर लेना है बरे को घुशन कर दाओं तरह मेम गफेक है तक मिनम बपशुटा से अच्छी तर्ह और उप्षण है घुल मिल जाए हम ने अक मेशर लेए जिसके तोरह इसको अच्छी तरह से मेश कर देती है और इसके चूटे स्युटे चोटे पीसिस त्यार हो जाते हैं इस तरह देके मैश करते वह दो मिलट हो गया यह तैयार हो गया अगर आप बहुत जादा कलर्फूल खाना पसंद करते तो इसके अंदर थोड़ा सा कलर डाल लीजे या फिर इसके अंदर देगी लाल मिर्ज को डाल लीजे इससे बहुत अच्छा इसका कलर आ जाएगा लेकि अब सब्ची को अच्छी तरह से मिला कर लिए उपर से थोड़ा से इसके उपर हमने धन्या पता डाल दिया इस तरह देखे पाव भाजी वाली भाजी बन के तयार होगे इसको रख देते हैं साइट में एक पैन गैस के उपर रख देते हैं उसके अंदर एक टेबे स्पून हमने बटर को डाल दिया इस तरह से देखे बटर मिल्ट हो गया है अब इसके अंदर हमने चौथाई टेबे स्पून जीरा को डाल दिया जीरा का थोड़ा सा कलर चेंज हो गया इसके अंदर हमने भाजी को डाल देना है और थोड़ी सी भाजी इसके अंदर डाल देते हैं चलाते भी एक मिनिट तक इसके साथ हमने इसको भून के त्यार कर लेना है एक पर आप मेरे तरीके से पाव भाजी जरूर बनाएगा आपको बहुत जादा पसंद आएगी और इस तरह देखे भाजी को अपने जीरा और मक्कन के साथ अच्छी तरह से मिला कर लिया है इसको एक प्लेट के अंदर निकाल लेती है इसी पैन के अदर हमने पाव को पना के त्यार कर लेना है टेपर स्पून इसके अंदर हमने मक्का को डाल दिया मक्का उन डालने बाद इसको अच्छी तरह से चारो तरफ फैला देते हैं इस तरह देखे इसको फैला के हमने त्यार कर लिया दो पिंच के करीब इसके अंदर हमने पाव भाजी मसाले को डाल दिया तोड़ा सा थनिया पत्त नाल दिया इसको डार कर अच्छी तार से हमने फैला धिया और फैलाने बाद दो पीसे पाउ को रखते हैं कैस की फ्लेम को लो रकते हैं और लो फ्लेम पे ही इस पाउ को अपने सेक के तैयार करना है इसमें भाजी का बहुत अच्छा स्वात आता है, एक पर आप मेरे तरीके से पाव भाजी जरूर बनाएगा, आपको बहुत जादा पसंद आएगी, दोनों तरब से इसको सेख के तयार कर लेती हैं, और इस तरह देखे पाव भी हमारा बन के तयार हो गए, इसको हमने इस तरह आपने लोकेक दारा पाव भाजी बनाई तो आपको कैसी लगी, आपने प्ला कीमती से में निकागे हमारा ये वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्माद, बहुत बहुत शुक्रया, फिर मिलते अपने नई वीडियो, नई रेस्पिक आपकला हम, बाई दोस्तुएं, टेक केर